नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Anant Rathi, मनोचिकित्सक एवं नशा मुक्ति विशेषज्ञ, Bikaner, राजस्थान से। दोस्तों, हर साल 26 जून को International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking मनाया जाता है। मतलब इस दिन खास तौर पे पूरे विश्व में कुछ एक्शन लिए जाते हैं ताकि नशे को रोका जा सके, नशे के उपयोग को रोका जा सके, नशे को एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचाने को उससे भी रोका जा सके। तो इसीलिए हमने इस जून के महीने को पूरी तरह से नशा रोकने के लिए समर्पित किया है कि कैसे हम जो है अपने देश में नशे के इस दुष्प्रभाव को कम से कम कर सकें और नशे को फैलने से रोक सकें। तो दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने बात करी थी कि कैसे पहचानें कि हमारे घर में कोई बच्चा नशा तो नहीं करने लग गया है। इस वीडियो में हम बात करें करेंगे कि अगर आपको लग जाता है कि हाँ हमारे घर में कोई बच्चा है या कोई व्यक्ति है जो नशा करने लग गया है, तो अब इस सिचुएशन में हमें आगे क्या करना चाहिए। बहुत से पेरेंट्स अकेले भी आ जाते हैं हमारे पास कि सर हमारा बच्चा स्मैक पीने लग गया है, हमें पता चल गया है, पर अब हम उसको आगे कैसे टैकल करें, आप हमें बताइए। तो दोस्तों, इसलिए इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और समझिएगा कि कैसे हमें उस बच्चे से बड़ी सावधानी से डील करना है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो जब भी हमें लगे कि बच्चे ने नशा करना शुरू कर दिया है, तो सबसे पहले उस बच्चे से बात करनी है, उससे दूर नहीं भागना, उसको अपने पास बुलाना है, उसे अपने पास बिठाना है और बड़े प्यार से बात करनी है कि देखो बेटा, आपके इस व्यवहार में इस तरह से हमने परिवर्तन देखा है, ये आपके पिछले समय में कुछ ऐसा हमने देखा है और हमें ऐसा महसूस हो रहा है कि आप नशा करते हैं। हम समझते हैं कि नशा जो है वो कोई बुरी आदत नहीं है या कोई आपकी कमजोरी नहीं है या कोई आपकी इच्छा शक्ति में कमी नहीं है, इस बात को हम समझते हैं। बल्कि वास्तव में नशा क्या है, उस बच्चे को हमें समझाना होगा कि वास्तव में नशा एक मानसिक बीमारी है। जी हाँ दोस्तों, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके दिमाग में कुछ केमिकल्स की कमी होती है। वो केमिकल्स नशा लेने पर एक बार थोड़े समय के लिए बन जाते हैं और उन्हें एक अजीब बहुत अच्छी सी खुशी महसूस होती है। उस खुशी को बार बार पाने के लिए वो बार बार उस नशे को लेने लग जाते हैं। तो इस केमिकल की कमी होना ही मानसिक बीमारी है। ये बात हमें उस बच्चे को समझानी है कि हम आपको कभी भी ये नहीं मान रहे हैं कि आप बिगड़े हुए हो, आपकी संगत बुरी है या आप एक कमज़ोर बच्चे हो या आप में इच्छा शक्ति की कमी है, बल्कि हम मानते हैं कि आप मानसिक तौर पे बीमार हो। पहली बात उसे ये समझाना है। दूसरी बात क्या करनी है, हमें ही उसको ये बताना है कि आपको नशा छोड़ना है और नशे से जो आपकी लड़ाई है इस नशे से जो आपकी जंग है, उस जंग में आपका परिवार जो है वो आपके साथ है। उसे ये भरोसा दिलवाना है कि हम सब साथ मिलकर के इस नशे के खिलाफ लड़ेंगे। आपको नशा छोड़ने में अगर कोई भी तकलीफ महसूस होती है तो पूरा परिवार आपकी मदद के लिए आपके साथ है। बस आप एक स्टेप लीजिए कि इस नशे को छोड़ा जाए। तो हमें उसको ये भरोसा दिलाना है। तीसरी बात हमें क्या करनी है, जब भी आपको कोई भी शक हो कि आपका बच्चा नशा कर रहा है तो कभी भी उसके दोस्तों से फोन पे बात करके नहीं पता करें, दोस्तों से ना पूछें, या उसके कोई भी जो ऑफिस के कलीग्स हैं उनसे नहीं पूछें, या उसके दोस्तों को घर पे बुलाकर, उसके साथ वालों को घर पे बुलाकर उसके से उनके सामने इसके बारे में कोई पूछताछ नहीं करें। दोस्त दूसरों से उसके Drugs लेने की बात ही नहीं करें। ये जो बात है पूरी तरह से कॉन्फिडेंशियल होनी चाहिए। सिर्फ जो ले रहा है उसी से पूछना है कि हमें आपको चेंजेस लग रहे हैं, आप नशा ले रहे हो। ये एफर्मेटिवली आपको कहना है। इधर उधर इंक्वायरी दूसरे लोगों को नहीं बताना कि शायद वो नशा लेने लग गया है। जब आपको पता लग जाए कि बच्चा नशा लेने लग गया है तो ना तो उस बच्चे से झगड़ना है, ना उस बच्चे से बहस करनी है। दोनों ही काम नहीं करने हैं। बहुत से पेरेंट्स झगड़ने लग जाते हैं बच्चे से, तूने ये गलती कर दी, तू ऐसा कैसे कर सकता है, तूने हमारा नाम खराब कर दिया। इस तरह से गुस्सा उस पर करने लग जाते हैं और उस बच्चे का मनोबल टूट जाता है। तो ना तो उससे झगड़ना है, ना उससे बहस करनी है। ये ये दोनों चीज़ें तो बहुत बार पेरेंट्स में फादर की तरफ से देखने को मिलती है। बहुत से पेरेंट्स ऐसे हैं जो जस्टिफाई करने लग जाते हैं, नहीं मेरा बच्चा तो ठीक ही है। खास तौर से माँ होती है, उसका दिल जो है वो बहुत थोड़ा सॉफ्ट होता है, वो जस्टिस मेरा बच्चा तो एकदम ठीक ही था, ये पड़ोस में ये लोग आ गए या उसकी दोस्तें ऐसे बन गए, उसके कॉलेज में इस तरह का नशा चल रहा है इसलिए ये लेने लग गया। इस तरह से उसके गलत व्यवहार को कभी भी सही नहीं ठहराना। उसे गलत है तो उसे गलत ही बताना है कि आपने ये गलती की है। उसे ये नहीं कहना कि आपने नहीं किया, आपके दोस्तों ने करवा दिया। नहीं, दोस्तों ने ज़बरदस्ती उसके मुंह में सिगरेट नहीं डाल के खींचने के लिए दी, उस व्यक्ति ने अपने आप ही सिगरेट पकड़ी होगी, अपने आप ही सिगरेट खींची होगी। तो ना तो उसे जस्टिफाई करना है, ना उसे अदर फैमिली मेंबर से हाइड करना है। मान लो किसी को पता चल गया, माँ को पता चल गया कि बच्चा नशा कर रहा है, उसके रूम के अंदर सिगरेट के टुकड़े या एल्यूमिनियम का फॉइल पेपर कुछ भी देखने को मिल रहा है, तो माँ को ये नहीं करना चाहिए कि उसके पिताजी से इस बात को छुपाए। उसे अपने परिवार में बताना चाहिए कि अपना बच्चा जो है गलत रास्ते पे चल पड़ा है और हमें इस बारे में कोई ना कोई एक्शन लेना होगा। तो इस तरह हमें एक जो है टीम वर्क के तौर पर के काम करना है।
कि घर वाले पूरे सभी सदस्यों की ये जिम्मेदारी है कि उस व्यक्ति को नशे के चंगुल से बाहर निकालें। तो सीधा डायरेक्ट उसी बच्चे से बात करनी है कि आप क्या नशा ले रहे हैं, कब से ले रहे हैं, कितना ले रहे हैं और क्या आप इस नशे को अपने आप घर बैठे छोड़ सकते हैं, क्या आपको कोई तकलीफ होती है नशा छोड़ते समय, इस बारे में उससे बैठ करके बात करें, ठीक है। और ये अगर उस बच्चा कहता है कि मैंने पहले भी छोड़ने की कोशिश करी है, मेरे को ये दिक्कत होती है, मेरे से रहा नहीं जाता, नींद नहीं आती, बदन में दर्द होता है, एंग्जाइटी होती है, घबराहट होती है, तो उस बच्चे को psychiatrist के पास लेकर के जाएं। psychiatrist उसकी हेल्प करेगा कि उसको जब भी वो नशा छोड़े तो नशा छोड़ने की वजह से जो विड्रॉल सिम्टम्स आते हैं वो विड्रॉल सिम्टम्स मिनिमम हो, कम से कम हो, ताकि आराम से उसका नशा छूट जाए, उसे कोई तकलीफ नहीं हो। दोस्तों, हमें ये समझना होगा, परिवार वालों को ये समझना होगा कि नशा जो है ये एक रिलैप्सिंग इलनेस है। रिलैप्सिंग इलनेस का मतलब क्या होता है दोस्तों? कि मतलब जो व्यक्ति नशा करने लग गया वो ज़िंदगी में कई बार नशा छोड़ेगा और कई बार वापस नशा करना शुरू करेगा। ये इस बीमारी की प्रकृति है कि ज़्यादातर लोग, अधिकांश लोग बार-बार नशा छोड़ते हैं और बार-बार वापस शुरू कर देते हैं। परिवार की भूमिका ये रहेगी इसमें कि उस व्यक्ति को इस तरह का सपोर्ट दें कि उसके रिलैप्सेस कम से कम हो, यानी वो वापस नशे की तरफ कम से कम भागे, वह समय ज़्यादा हो जिस समय उसने नशा नहीं किया हो। तो जितना अच्छा परिवार का प्रयास होगा, उसका साथ देंगे, उतना ही इस बीमारी में रिलैप्सेस कम होंगे, यानी वापस नशे की तरफ भागने की प्रवृत्ति कम होगी। आशा करता हूं दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि अगले वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आप पर सबसे पहले पहुंचे। जय हिंद, जय भारत।